आज की हमारी नेक्स्ट सिग्नलिंग है जो कि जीपीसीआर में लास्ट पढ़ने जा रहे हैं, वो है visionpathway. विजन के लिए, देखने के लिए कौन सी सेल सिग्नलिंग रन होती है, कौन सा सेल कम्युनिकेशन रन होता है, वो आज हम पढ़ने वाले हैं। और ये किसका पार्ट है? visionpathway, ये पार्ट है जीपीसीआर का। क्यों? क्योंकि जैसा जीपीसीआर का रिसेप्टर है वही तो है इसके अंदर। हाँ, बस नाम अलग कर दिया जाएगा, रिसेप्टर्स के नाम अलग कर दिए जाएंगे, लेकिन होंगे तो वो जीपीसीआर ही। देखिए जीपीसीआर में इससे पहले हम पढ़ चुके हैं कैंप पाथवे, कैंप पाथवे, फिर हमने पढ़ा था इसके बाद आईपी थ्री डैग पाथवे। हमने बहुत ही डिटेल में पढ़ा है ये कि कौन से सिग्नल मॉलिक्यूल आते हैं और टारगेट ऑर्गेनिज्म पे जाके अपना रिस्पॉन्स शो करते हैं। फिर उसके बाद हमने पढ़ा था कॉलेरा टॉक्सिन, उसके बाद हमने पढ़ा था कॉलेरा टॉक्सिन, फिर था पर्ट्यूसिस टॉक्सिन, ये पढ़ लिया था हमने। And then N O signaling, nitric oxide signaling. आज हम पढ़ने जा रहे हैं विजन, visionpathway. ठीक है, तो visionpathway में भी रिसेप्टर क्या होंगे? वही रिसेप्टर होंगे। रिसेप्टर का नाम क्या है? यहाँ पे है तो जीपीसीआर ही, बट इस जीपीसीआर का नाम यहाँ पे रोडोप्सिन रख दिया, कोई ऐतराज? बट है ये यही, यही है, यही है। अच्छा, इसके लिए लिगेंड क्या चाहिए? जैसे मैंने हर चीज़ का सिग्नलिंग मॉलिक्यूल बताया है, इसके लिए अब जो मॉलिक्यूल कैंप पाथवे रन करते हैं मैंने उसके मॉलिक्यूल्स भी बताए हैं। आईपी थ्री के भी सिग्नलिंग मॉलिक्यूल अलग अलग होते हैं, इसका सिग्नलिंग मॉलिक्यूल अलग है, इसका भी अलग है, और ये और ये। तो जो visionpathway है उसका एक ही सिग्नल है और वो है लाइट। जैसे ही लाइट आएगी रोडोप्सिन पे तो ये वाली विजन जो सिग्नलिंग है, ये जो पाथवे है वो रन होगा। ठीक है, इसमें क्या होता है, रोडोप्सिन है तो रोडोप्सिन डायरेक्ट रोडोप्सिन ही नहीं होता है, पहले ये ऑप्सिन था, ये आंखों में चल रहा है, जैसे ही लाइट आती है ऑप्सिन पे तो ऑप्सिन क्या करता है, लाइट को अब्जॉर्ब कर लेगा। Then ये चेंज हो जाएगा रोडोप्सिन में। रोडोप्सिन इसके अंदर जो क्रोमोफोर है उसका नाम है इलेवन सिस रेटिनल। ये जो रेटिनल है ना, रेटिनल, रेटिनॉइड, कैरोटिनॉइड, ये क्या है, विटामिन ए के मेटाबोलाइट्स हैं। अब पता चल रहा है कि विटामिन ए क्यों खाना चाहिए, आँखों के लिए क्यों ज़रूरी है, ये उसी का डेरिवेटिव है। इसके अंदर रोडोप्सिन के अंदर इसका क्रोमोफोर होता है, ये यही अब्जॉर्ब करता है क्या, लाइट। क्रोमोफोर क्या अब्जॉर्ब करता है, लाइट। भाई ऑप्सिन ने लाइट ली और ये बना ये, ये भी तो लाइट लेगा, ये भी तो लाइट लेगा। एंड then फिर आगे ट्रांसफ़र जो इलेवन सिस रेटिनल है, जैसे ही इस पे लाइट आएगी ये चेंज हो जाएगा इलेवन ट्रांस रेटिनल में। इसके बाद आगे पाथवे रन होगा, ट्रांसडक्शन होगा आगे, जो मैं अभी समझाने वाली हूँ। अब पाथवे एक्टिव होगा। अब ये सिग्नलिंग कैसे परफॉर्म होगी वो देखिए। वही सबसे पहले क्या बनाएंगे, प्लाज्मा मेम्ब्रेन। सबसे पहले क्या बनाएंगे, प्लाज्मा मेम्ब्रेन। ये बन गई हमारी प्लाज्मा मेम्ब्रेन। यहाँ पे क्या है, यहाँ पे क्या है, एक्टिव रोडोप्सिन। एक्टिव कैसे है, क्योंकि लाइट मिल गई है, इसे लाइट ही तो चाहिए थी, लाइट। अब जैसे ही ये एक्टिव होगा तो आपको मैंने बताया है कि ये जी प्रोटीन रिसेप्टर है, इसका मतलब इसके पास ऐसी प्रोटीन्स मिलेगी। ये हम पढ़ चुके हैं, इतने सारे पाथवे पढ़ चुके हैं, क्लियर हो चुका है। किसी में मैंने जी अल्फ़ा लिखा था, किसी में मैंने जी एस लिखा था, किसी में मैंने जी आई लिखा था। ये ट्रांसड्यूसिन है, मतलब ये आई के लिए है। क्वेश्चन ऐसे भी आ सकते हैं। तो जैसे ही लाइट आई, ये चीज़ क्या हुई, एक्टिव हुआ। यहाँ पे जीपीसीआर नहीं बोलेंगे इस रिसेप्टर को, इस रिसेप्टर को यहाँ पे बोलेंगे रोडोप्सिन। तो जैसे ही, जैसे ही लाइट आई किस पे, रोडोप्सिन पे, तो ये हो गया एक्टिव। अगर जीटीपी फॉर्म है इसका मतलब एक्टिव है, और ये अगर मैं जीडीपी लिखती तो क्या होता है, इनएक्टिव। जैसे ही एक्टिव हुआ तो ये तो बेटा चला, ये तो जी चला, जी अल्फ़ा ये एक्टिव हो गया है।
अब ये क्या करेगा, ये जाके ग्वानाइल साइक्लेज को एक्टिवेट नहीं करेगा। बाकी में तो हम ये देख रहे थे एडिनाइल साइक्लेज, ग्वानाइल साइक्लेज, ये जाके एक्टिवेट कर देगा पी डी ई को। यहाँ पे पी डी ई क्या है, यहाँ पे पी डी ई है फास्फो डाई एस्टरेज। इसका फंक्शन देखो, इसका फंक्शन क्या होता है कि ये सी जी एम पी के लेवल को डिक्रीज कर देता है, मतलब सी जी एम पी को, साइक्लिक जी एम पी को चेंज कर देता है ये जी एम पी में, मतलब इसका लेवल तो डिक्रीज कर देगा और ये लेवल ऐसे। इसकी जगह अगर वो होता तो, इसकी जगह अगर ग्वानिल साइक्लेज होता तो वो जी टी पी को सी जी एम पी में चेंज कर देता, इसको बढ़ा देता। बट अब ऐसा नहीं है, अब ऐसा नहीं है क्योंकि ये एक्टिव है, ये एक्टिव है। अब क्या होगा, अब जब सी जी एम पी ही नहीं है, सी जी एम पी ही नहीं है, तो क्या होगा, जो चैनल इसके अकॉर्डिंग एक्टिवेट हुआ करते थे, जो चैनल इसके अकॉर्डिंग एक्टिवेट हुआ करते थे वो एक्टिवेट नहीं होंगे। जो इसके थ्रू एक्टिवेट हुआ करते थे वो चैनल क्लोज रहेंगे, मतलब कि सोडियम अंदर नहीं आ पाएगा क्योंकि चैनल क्या है, बंद है, तो बाहर से सोडियम अंदर नहीं आएगा। अगर सी जी एम पी होता ज़्यादा तो कैल्शियम आता, बट यहाँ पे लेवल ही नहीं है तो यहाँ पे ये भी अंदर नहीं आ पाएगा, ना सोडियम ना कैल्शियम, कोई भी आयन अंदर नहीं आ पाएगा। तो क्या होगा, कोई भी जो पॉजिटिव चार्ज वाले हैं, जब माइनस वाले जितने भी पॉजिटिव चार्ज वाले हैं अगर ये अंदर ही नहीं आ रहे हैं तो सेल का इनसाइड में क्या होएगा, सेल अंदर से हाइपर पोलराइज्ड हो जाएगा, हाइपर पोलराइज्ड हो जाएगा। इसका मतलब क्या है कि अंदर ज़्यादा नेगेटिविटी हो जाएगी, जिसकी वजह से किसी भी तरीके का कोई भी वेसिकल्स नहीं निकलेगा, ना ही कोई सिनेप्टिक ट्रांसमीटर्स निकलेंगे, कुछ भी नहीं होगा और विज़न हम देख पाएंगे। येलो जी। तो ये थी मैकेनिज्म विज़न की। अभी तो ये लाइट है, अभी तो ये लाइट है, अगर मान लो कि लाइट ना दूँ तो क्या होगा, वो भी दिखा देती हूँ। अगर लाइट नहीं है तो क्या होगा, तो सबसे पहले मैं क्या बनाऊंगी, फिर से प्लाज्मा मेम्ब्रेन बनाऊंगी।
ये मैंने बना दी प्लाज्मा मेम्ब्रेन। ये रहा जीपीसीआर रिसेप्टर। यहाँ पे इस रिसेप्टर का नाम क्या है? इसका नाम है रोडोप्सिन। हम जीपीसीआर नहीं बोलेंगे। जैसे कोलेरा टॉक्सिन में हमने बदल दिया था ना नाम, जी एम वन रिसेप्टर बोल दिया था, वैसे ही है। और ये जो यहाँ पे है, यहाँ पे क्या है, एक तरफ है सोडियम के चैनल और एक तरफ है कैल्शियम के चैनल। तो अब क्या हुआ, यहाँ पे लाइट नहीं है, नो लाइट। जब लाइट ही नहीं है तो जो जी अल्फ़ा है वो तो इनएक्टिव फॉर्म में रहेगा, इस फॉर्म में, तो ना ही ये इससे अलग होगा ना ही ये इससे अलग होगा। तो ये जो फॉस्फोडाइएस्टरेज है इसको ये एक्टिवेट ही नहीं कर पाएगा। तो एक्टिवेट नहीं कर पाएगा तो जो सी जी एम पी से जी एम पी बन रहा था, ये जो प्रोसेस हो रही थी सी जी एम पी से जी एम पी, ये प्रोसेस नहीं होगी। अब क्या होगा, अपोजिट होगा। अब जब ये चेंजिंग इसमें हो ही नहीं रही है तो मीडियम में ये क्या होंगे, ज़्यादा हो जाएंगे, सेल के इनसाइड ये ज़्यादा हो गए। अब जैसे ही ये ज़्यादा हो जाएंगे ये बाइंड कर जाएंगे इन चैनल्स पे आके, इन चैनल्स पे आके ये क्या हुआ, बाइंड कर गए कौन, सी जी एम पी। तो इससे क्या हुआ कि चैनल्स ओपन हो गए, इससे सोडियम, इन चैनल से कैल्शियम ये अंदर आ गए पॉजिटिव चार्ज वाले। तो अब क्या हाइपर पोलराइज रहेगी क्या मेम्ब्रेन अंदर से? नहीं, अब डीपोलराइज हो गई, मतलब पॉजिटिव चार्ज है अंदर। इससे क्या होगा, इससे क्या होगा, जो न्यूरोट्रांसमीटर्स हैं वो रिलीज हो जाएंगे और हमें कुछ भी नहीं दिखेगा। तो ये थी visionpathway. अब समझ में आया लाइट में हमें कैसे दिख रहा है, लाइट क्यों ज़रूरी है। देखो देखो नोटिस कर रहे होंगे कि लाइट में इतनी मुश्किल नहीं हो रही शायद जितनी डार्क में हो रही है। जब लाइट नहीं है तब तब ज़्यादा देखो सिग्नलिंग एक्टिवेट होती है, ज़्यादा चैनल्स खुलते हैं और न्यूरोट्रांसमीटर्स रिलीज होंगे, फिर भी नहीं दिखेगा अपन को कुछ भी। बट यहाँ पे देखो सिंपल है, ये इसको एक्टिवेट कर रहा है, ये इसको कर रहा है और ये कुछ भी नहीं कर रहा, ये भी यहाँ पे भी कुछ भी नहीं कर रहा। तो ये हो गए हमारा visionpathway, ये हो गया हमारा visionpathway. तो आज के लिए यही पाथवे, मिलते हैं नेक्स्ट पाथवे के साथ, तब तक के लिए thank you.